हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं the watery place chapter 3 English class 8। Okay, तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग इस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे इंट्रोडक्शन से, ठीक है। सो आइए स्टार्ट करते हैं। Many people around the world have reported seeing unknown space, यानी ढेर सारे ऐसे भी लोग दुनिया में हैं जिन्होंने कहा है कि मैंने आकाश में स्पेसशिप देखा है, ठीक है। The mystery of this flying object has not been solve, ठीक है। यानी ये जो रहस्य है कि कई लोगों ने ऐसा दावा किया है कि हमने आकाश में उड़ते हुए कई स्पेसशिप को या रहस्यमयी स्पेसशिप को देखा है जिसमें एलियन रहते हैं, लेकिन ये जो रहस्य है अभी तक कोई भी सॉल्व नहीं कर पाया है। Human being have also been exploring outer space to find out if there is life on any other planet, ठीक है। और जो ह्यूमन बीइंग है, मतलब जो इंसान है, वो भी पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि दूसरे ग्रह पर या दूसरे प्लेनेट पर लाइफ है या नहीं है, ठीक है। So read this story to find out why you have not met an alien yet, ठीक है। हम लोगों को इस स्टोरी में पढ़कर ये पता चलेगा कि हम लोग अभी तक एलियन से क्यों नहीं मिल चुके हैं। All because of someone ridiculous mistake, हम लोग क्यों नहीं मिल चुके? क्योंकि कोई ऐसा इंसान था जिसने मिस्टेक कर दिया जिससे कि हम लोग एलियन से कभी भी इसके बाद से नहीं मिल पाए, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस लेसन को। First of all it was actually Bart Cameron mistake, ठीक है। ये जो है बेसिकली बार्ट कैमरन नामक एक इंसान है, उसने मिस्टेक कर दिया था जिसने, जिससे कि हम लोग एलियन से नहीं मिल स-, मिल सकें, ठीक है। तो उसने क्या मिस्टेक किया था आइए जानते हैं। He is the sheriff at the Twin Gulch and I am his deputy, ठीक है। ये जो स्टोरी बता रहा है वो कह रहा है कि मैं क्या हूँ, बार्ट कैमरन का, ठीक है, एक डिप्टी हूँ, मीन्स एक, अ, पदाधिकारी हूँ। और जो, अ, जो बार्ट कैमरन है वो बेसिकली कौन है, एक तरह से एक ऑफिसर है, ठीक है। So I saw the flying saucer land, ठीक है। वो कह रहा है कि मैंने आकाश में एक उड़ते हुए सॉसर यानी किसी वस्तु को देखा। I was looking at the star through the windows in the sheriff's office, ठीक है। यानी जिस ऑफिस पे मैं काम करता हूँ उस, अ, दरवाजे से या खिड़की से मैं सितारों को देख रहा था, तभी मैंने एक, आ, काफ़ी विचित्र या रहस्यमयी, आ, स्पेस को देखा। So it's look like a shooting star at first, यानी पहले पहले वो एक शूटिंग स्टार की तरह दिख रहा था। शूटिंग स्टार क्या होता है, एक तरह से जब तारे टूटते हैं तो एक तरह से पूंछ की तरह बन जाती है, तो उसको हम बोलते हैं शूटिंग स्टार, ठीक है। But then the track of the light broadened into the things that look like a rocket exhausted and things come down without a sound, ठीक है। लेकिन मैं उसको क्या करता रहा, एकाटक देखते रहा और मैं जिस तरह से देख रहा था वह धीरे-धीरे, अ, पृथ्वी के करीब आ रहा था और ऐसा लग रहा था कि वो एक रॉकेट की तरह दिख रहा था, ठीक है। टू मेन गॉट आउट, ठीक है। जब पूरी तरह से वो जहाज नीचे उतर जाती है तो उसमें से दो आदमी उस जहाज से नीचे उतर कर आते हैं, ठीक है। सो आई कुडंट से और do anything, मैं उन लोगों को सिर्फ देख रहा था, मैं कुछ भी नहीं कर सका और कुछ भी नहीं कर सका, ठीक है। I just sat there, मैं अपने ऑफिस में ही बैठे हुए था।
Cameron never looked up, uh, from his desk, he was in, uh, entangled in his tax calculations. जो कैमरन नामक आदमी है, इंसान है, वो अपने टैक्स कैलकुलेशन में क्या था, बिजी था, ठीक है। लेकिन जो दू-, दूसरा इंसान है वो क्या करता है, उस एलियन को देखता है, यानी उन, उस इंसान को देखता है जो कि जहाज से उतरते हैं और उसके ऑफिस की तरफ जाते हैं। इसके बाद से क्या होता है, there was a knock on the door. इसके बाद से उसके ऑफिस में कोई दरवाजा को नॉक करता है, मतलब टक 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 टक, ठीक है। It's open and two men from the flying saucer step in, ठीक है। इसके बाद से वो जब दरवाज़ा खुलता है तो वो वहाँ क्या करते हैं, जो दोनों आदमी रहते हैं उस स्पेसशिप से अंदर आते हैं घर के, ठीक है। They were dressed in a formal suit, ये बेसिकली फॉर्मल सूट पहने हुए थे। They had a serious look on their face, और वो काफ़ी सीरियस दिख रहे थे अपने फेस से, ठीक है। गॉड आई वाज स्केयर्ड, और जो दूसरा इंसान था उस ऑफिस में काम कर रहा था वो कहता है कि हे भगवान मैं तो डर ही गया था पूरा। So okay, then after but Cameron just looked up when the door open and front, ठीक है। लेकिन जब डोर खुला, जो कैमरन था वो क्या कर रहा था, सिर्फ उसको देख रहा था, ठीक है। देन आफ्टर क्या हुआ, ही सेड, उसने कहा what can I do for you folks. इसके बाद से जो जहाज से उतरे हुए रहे थे, मतलब उससे ये कहता है कि मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ या मैं क्या आपकी सहायता कर सकता हूँ। And he tapped his hand on the desk, it was obvious he did not have a much time, ठीक है। इसके बाद से जो जहाज से उतरे हुए एलियन की तरह थे, उन्होंने क्या किया, अपने, अम, अपने हाथ को डेस्क पर पटका और मतलब इससे कि उनको अंदाज़ा लग गया जो उस ऑफिस में काम कर रहे थे कि जो ये लोग आए हैं स्पेस से, उनके पास ज़्यादा टाइम नहीं है। One of the two men from the flying saucer step forward. इसके बाद से दो आदमी, अ, ही साइड, उसने कहा कि उसने देखा कि दो आदमी क्या कर रहे थे, उस जहाज से नीचे उतरकर हमारे ऑफिस की तरफ आ रहे थे। We have had your people under observation for a long time now, pronouncing each word carefully, ठीक है। इसके बाद से आवाज़ आता है, ठीक है, कि हम लोग कई सौ सालों से तुम्हारे लोगों को, यानी धरती, धरती के लोगों को हम लोग ऑब्जर्वेशन कर रहे हैं, मतलब ऊपर से देख रहे हैं, ठीक है। We have chosen this locality, uh, for our first contact because it is isolated and peaceful, ठीक है। इसके बाद से जो जहाज से उतरे हुए एलियन रहते हैं या इंसान रहते हैं, वे कहते हैं कि हम लोग काफ़ी दिनों से ये लोकेशन जो है ढूंढ रहे थे, या हम लोग काफ़ी दिनों से ये लोकेशन हमने चूज किया है क्योंकि ये जो लोकेशन है काफ़ी एकांत है और शांतपूर्ण है, ठीक है। We know that you are the leader here, हम लोग जानते हैं कि तुम क्या करते हो, यहाँ के लीडर हो और तुम इस ऑफिस में काम करते हो, ओके। इसी तरह से उनमें, उन, आ, उनमें बातें होती है, ठीक है। So I am the sheriff if that what's you mean, so what's your trouble, ठीक है। वो कहता कि मैं एक ऑफिसर हूँ जो कि मैं यहाँ पे काम करता हूँ, लेकिन तुम्हारी क्या प्रॉब्लम है। इसी तरह से अकड़ के उन दोनों से बातें करता है, ठीक है। We have been careful to adopt your style of dressing, we have also learn your, learn your language, ठीक है।
इसके बाद से वो कहता है कि हमने क्या किया, आपके ड्रेसिंग सेंस को भी अडॉप्ट किया है और हमने तुम्हारे लैंग्वेज को भी सीखा है। किसने, कौन कह रहा है सब, जो कि जो आकाश से आए थे उस आदमी से बात करते हैं, ठीक है। ये सारे लोग कहते हैं कि हमने क्या किया है, तुम्हारे लैंग्वेज को भी हम लोगों ने सीख लिया है। You could, you could see the light break in Cameron's, ठीक है। लाइट ब्रेक इन मतलब इसका मतलब होता है कि बिगिन टू अंडरस्टैंड। इसके बाद कैमरन जो होता है धीरे धीरे समझना शुरुआत करता है। यू गाइज फॉरेनर, इसके बाद से वो पूछता है क्या तुम लोग फॉरेनर हो, ठीक है। तो वो लोग कहते हैं the man from the following saucer side foreigner. इसके बाद से जो जहाज से उतर कर आए हुए थे वो कहते हैं फॉरेनर, कैसा विदे-, विदेशी। इंडीड वी आर, सचमुच हम लोग हैं। We come from the watery place your people call call Venus, ठीक है। हम लोग कहाँ से आए हैं, वाटरी प्लेस से आए हैं, जो कि यहाँ के पृथ्वीवासी क्या उसको बुलाते हैं, वेनस बुलाते हैं, मतलब वेनस प्लेनेट। ऐसा उनका कहना था कि हम लोग वेनस प्लेनेट से यहाँ पर धरती पे आए हैं और हमें यहाँ पर क्या करना है, हमने यहाँ की लोकेशन चूज किया है, हम लोग चाहते हैं कि आपके धरती वालों से बात करें। ऐसी तरह से बातें उन दोनों में चल रही थी, ठीक है। So Cameron never blinked an eye he said. इसके बाद जो कहा कि जो कैमरन था वो अपनी पलक भी नहीं झपक रहा था इन सारी चीज़ों को देखकर। All right, I am not your service, what can I do for you, ठीक है। वो कह रहा है कि I am at your service, मैं तुम्हारी सेवा हूँ, मैं आखिर में क्या कर सकता हूँ। प्लीज़ मेक इमीडिएट। इसके बाद से वो लोग कहते हैं जो आउटर स्पेस से आए हुए रहते हैं, कहते हैं please make immediate arrangement for the important man of your country to be brought here, ठीक है। वो कहता है कि तुम्हारे कंट्री के जो भी सबसे इंपॉर्टेंट इंसान हो उसको यहाँ पर लाओ, ठीक है, फॉर डिस्कशन। किस लिए? डिस्कस करने के लिए regarding your people joining our great organisation. किस लिए? क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में आपके जो धरती के लोग हैं हमारे ऑर्गेनाइजेशन में काम करें, ठीक है। स्लोली कैमरन गॉट रेड, यानी धीरे से क्या हुआ, कैमरन जो हुआ गॉट रेड का यहाँ पर मतलब है कि वो गुस्सा हो जाता है पूरी तरह से। Our people join your organisations, we already part of you and and God knows what else. इसके बाद से वो गुस्से में कहता है कैमरन, आवर पीपल, हमारे लोग तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करेंगे, हम लोग पहले से ही यूएन के पार्ट हैं, ठीक है, हम लोग पहले से ऑफिसर हैं। And I suppose I am to get the president here, यानी तुम समझते हो कि मैं प्रेसिडेंट को यहाँ पर बुला लूंगा, या right now in the twin clutch send Harry message. इसके बाद से वो कहते हैं कि I suppose I am to get the president here. इसके बाद वो लोग मैसेज कहता है कि मैसेज भेजो अपने प्रेसिडेंट को यहाँ पर बुलाओ, क्योंकि एक काफ़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशन करनी है हमारे बीच में, ये एलियन लोग कहते हैं, ठीक है। The man said speed is desirable, you want the parliament to the Supreme Court if they will help sheriff. इसके बाद वो कहता है क्या तुम यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट भी चाहते हो और पार्लियामेंट भी चाहते हो कि हम लोग यहाँ पर बुला लें। ये सारी चीज़ें मतलब बहस हो रही थी उन, उनके बीचों में, ठीक है। And Cameron really went to a piece, he yelled I have no time for wise guys who come around, specially foreigner, ठीक है। इसके बाद वो कहता है कि जो लोग फॉरेनर है या तुम्हारा जैसा इंसान है, हम लोगों के पास तुम्हारे जैसे इंसान के लिए क्या है, टाइम नहीं है।
स्पेशली खास तौर से विदेशी लोगों के लिए। If you don't get out of here pronto I lock you up for disturbing the peace and I will never you out, ठीक है। इसके बाद से कहता है कि अगर तुम लोग यहाँ से नहीं गए तो मैं तुम लोगों को लॉकअप में बंद कर दूंगा और कभी भी तुम्हें यहाँ से बाहर नहीं जाने दूंगा, ऐसा धमकी देता है कैमरन उन एलियन को, ठीक है। इसके बाद से क्या होता है, you wish we wish us to live said the man from Venus, ठीक है। इसके बाद से जो वेनस से आया हुआ था वो कहता है क्या तुम चाहते हो कि हम लोग यहाँ से चले जाएं? Right now get out of here and back to your wherever you are from and don't ever come back. इसके बाद कहता है, कहता है कि हाँ अभी भी, अभी जल्द से जल्द तुम यहाँ से चले जाओ और कभी भी वापस नहीं आना, जहाँ से तुम आए हो वहाँ पर वापस लौट जाओ, ठीक है। The man, the two man looked each other, यानी जो दोनों आदमी वेनस, अ, प्लेनेट से आए हुए थे वो एक दूसरे को देखते हैं, ठीक है। The man one who had done all the talking said is not way to force ourselves और ऑर्गेनाइजेशंस और पीपल, ठीक है। यानी दूसरा आदमी जो उनके साथ आया था वो कह रहा है कि आपको यह हक नहीं है कि हम लोग क्या कर सकते हो, फोर्स कर सकते हो और हमारे ऑर्गेनाइजेशन को कुछ बोल सकते हो, ठीक है। We will leave and not returns, हम लोग अब यहाँ से जा रहे हैं और कभी भी नहीं लौट कर आएंगे। We will your earth in warning and done will enter, non will enter, ठीक है। वो कह रहा है कि हम लोग तुम्हारे पृथ्वीवासी को वार्निंग दे रहे हैं कि आज के बाद से हमारे एरिया में कभी भी इंटर मत होना। They, uh, they turn and left, इसके बाद वे मुड़ गए और चले गए। And I knew that they would do what they had said, और मैं जानता था कि जे-, जो चीज़ें उन्होंने कहा है वो करके दिखाएंगे। I knew that they will put a kind of a fence around the earth, kind of a fence, fence मतलब दीवार, यानी वो कह रहा है कि मैं जानता हूँ कि एक तरह से वो लोग दीवार चला देंगे या एक तरह से कोई चीज़ दरवाज़ा लगा देंगे ताकि हमारे जो पृथ्वी के लोग हैं उनके वेनस या उनके एरिया में ना जा पाएँ। Keeping others like them for visiting us, ठीक है। यानी जो हम लोगों की तरह मतलब इंसान क्या होते हैं, एक जगह से एक, एक शहर से दूसरे शहर जाके लोग देख सकते हैं, लेकिन वो कह रहा है कि हम, मैं जानता हूँ कि जो एलियन है बेसिकली वो लोग एक तरह से दरवाज़ा या एक तरह से दीवार क्रिएट कर देंगे ताकि उनके पास कोई भी इंसान दोबारा ना पहुंच पाए। इसके बाद से क्या होता है, when the, when they left, यानी जब वे लोग एलियन जो थे चले गए थे, I got my voice back, यानी वो कह रहा है कि इसके बाद से मेरी जो, आ, सांस में सांस आई या मतलब मुझे कुछ कॉन्फिडेंस मिला या मुझे, आ, डर से छुटकारा मिला। आई स्क्रीम्ड, मैंने चिल्लाया, Cameron they are from outer space, why did you send them away. इसके बाद से मैंने कहा, एक, एक आदमी कहा उससे कैमरन से, कैमरन तुमने उन लोगों को क्यों जाने दिया, वो लोग आउटर स्पेस से थे। From space he stared me at me, इसके बाद से घूर के मुझे देखता है कि स्पेस से आए हुए थे। आई एल्ड, मैं समझा, look I pulled him to the window by this, uh, shirt collar. And he was too surprised to resist, and when he saw what was going on outside the window the breath went out of him. ठीक है, मैंने क्या किया, उनको काफ़ी बेइज्जत करके या उनको कॉलर पकड़ के यहाँ से भगा दिया, ठीक है। And he was too surprise, वो काफ़ी surprise to resist, and when he saw that was going outside the window, और जब वो देख रहा था कि क्या चीज़ें उस विंडो के यानी खिड़की के बाहर हो रही थी, क्या देख रहा था वो, बेसिकली देखा कि वहाँ से कुछ उतर कर इसके दरवाजे के पास आया और मतलब दरवाजा खटखटाया और नीचे ढेर सारी डिस्कशन हुई, ठीक है। The man got into the flying saucer, इसके बाद से वो खिड़की से लोग देखते हैं, दोनों जो एलियन रहते हैं वो क्या होते हैं, अपने जहाज में चढ़ते हैं। Then it took off, इसके बाद से वो उड़ जाते हैं। And reddish glow showed upon the one side and got brighter as the ship got smaller till it was a shooting star again, ठीक है। वो इस तरह से जा रहे थे आकाश में और धीरे धीरे से समाप्त हो जा हो, होते जा रहे थे और डिसअपियर होते जा रहे थे, ठीक है। लग रहा था फिर से कि वो एक तरह से शूटिंग स्टार है, ठीक है, लेकिन वो क्या था, एक तरह से स्पेसशिप था। Slowly fading out, slowly fading out मतलब धीरे धीरे किसी भी चीज़ का क्या हो जाना, समाप्त हो जाना, उसको हम बोलते हैं फेडिंग आउट, ठीक है। एंड I said, इसके बाद मैंने कहा, now they will never come back, और वे कभी भी अब इस धरती पे लौट कर नहीं आएंगे। इसके बाद कैमरन सेड, कैमरन कहा, I thought they were foreigner, Cameron ने कहा कि मैंने सोचा कि वे क्या है, विदेशी हैं। They said they had to learn our language, और उन्होंने कहा कि वे हमारी लैंग्वेज को सीखना चाहते हैं। I thought they were Italian, मेरे, मैंने सोचा कि वो लोग इटालियन हैं, अगर मैं जानता कि वो लोग एलियन हैं तो हम लोग उसको नहीं जाने देते, लेकिन मैंने सोचा कि वो क्या है, इटालियन है और हमारे लैंग्वेज को सीखने आए हैं। How could they be Italian, they said they were from the planet Venus. इसके बाद वे कह रहा है कि तुम्हें क्यों लगा कि वो इटालियन है, वे पहले से तुम्हें कह रहे थे कि वे वेनस प्लेनेट से है, इसके बाद से तुमको भी पस, आ, मतलब समझ में नहीं आ रहा था। They called it the watery place और समथिंग, यानी वे वेनस को एक तरह से वाटरी प्लेस कहकर बुला रहे थे, इसलिए जो कैमरन था वो समझ नहीं पाया। You know Venus has a lot of water on it, क्या तुम जानते हो जो वेनस है, वेनस ग्रह है, वहाँ पर ढेर सारे वाटर हैं, पानी है, ठीक है। The planet Venus, his eyes got really round, इसके बाद से वो सुनता है कि प्लेनेट वेनस मतलब वेनस ग्रह, उसका जो ये सुनता है तो उसकी जो आंखें होती है चकरा जाती है, ठीक है। ही विस्पर्ड, वो फुसफुसाता है Venus, when they talked about the watery place, यानी जब वो लोग बातें कर रहे थे वाटर प्लेस के बारे में। I thought they mean Venice, यानी उन्होंने आ, क्या बताया, वेनस बताया, लेकिन मैंने समझा कि वेनिस है। वेनिस क्या है, एक तरह का शहर है, ठीक है। सो उसने सोचा कि वेनिस शहर के बारे में बता रहे, लेकिन वो कहाँ के थे, वो लोग वेनस प्लेनेट थे, प्लेनेट से थे, ठीक है ना। इसलिए क्या होता है, वो लोग एलियन दोबारा क्या होते हैं, जहाज में बैठ के वापस चले जाते हैं, वार्निंग दे के। वो कहते हैं कभी भी इसके बाद वो पृथ्वी पर नहीं आएंगे। इस तरह से क्या होता है, वह कैमरन की गलती के चलते जो एलियन आए हुए रहते हैं वो दोबारा गुस्से से वापस चले जाते हैं। ओके, सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you so much.